Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हमारा टॉपिक है मेवाड़। तो आज हम मेवाड़ के इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। चलिए थोड़ा सा ये मैप के द्वारा हम देख लेते हैं। ये जो आपको दिखाई दे रहा है दक्षिणी भाग में, दक्षिणी मध्य भाग में तो rajasthan के, तो ये मेवाड़ रियासत थी। इसमें आधुनिक भारत के देखिए उदयपुर, राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ जिले जो है वो आते हैं। सैकड़ों सालों तक मेवाड़ जो है वो राजपूतों का शासन रहा था। यहाँ पर यहाँ पर गुहिल वंश, सिसोदिया वंश के राजाओं ने लगभग 1200 साल तक शासन किया था। लेकिन बाद के समय में देखिए मुस्लिम आक्रमणकारी यहाँ आते हैं और लूटपाट कर देते हैं। खिलजी वंश के अलाउद्दीन खिलजी आता है 1303 में और वह मेवाड़ के जो रतन सिंह थे उनको पराजित करके दिल्ली सल्तनत में मिला लेगा, ठीक है। लेकिन सिसोदिया वंश के हमीरदेव चौहान वो आएँगे और मोहम्मद तुगलक के समय चित्तौड़ को जीतेंगे और पूरे मेवाड़ को जो है स्वतंत्र करा लेंगे। तो विभिन्न राजा जो हैं वो समय-समय पर आते हैं। राजधानी जो है वह अलग-अलग जो है वो बनाई जाती है। कभी नागदा बनाई जाती है, कभी आहड़ बनाई जाती है, कभी चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, चावंड, उदयपुर, ठीक है। इस तरीके से मेवाड़ की राजधानी जो है वो शासकों के साथ ही बदलती भी रही थी और यहाँ पर मेवाड़ी भाषा जो है वो मेवाड़ में बोली जाती थी। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं नोट्स के द्वारा। प्राचीन नाम जो है वो मेवाड़ का शिवी था, प्रागवाट था और मेदवाट था, ठीक है। तो प्राचीन शिवी जनपद में रहने वाले क्षेत्र को मेवाड़ कहा गया। आधुनिक जो उदयपुर है, चित्तौड़गढ़ है, प्रतापगढ़ है, राजसमंद है, ये सभी जिले जो है वो सम्मिलित थे उस वक्त मेवाड़ में। मेवाड़ के जो शासक थे उनकी कुल देवी थी बाण माता और कुल देवता थे एकलिंग जी। तो आगे चल के बप्पा रावल जो हैं वो कुल देवता एकलिंग जी का मंदिर बनवाते हैं। कर्नल जेम्स टॉड जो हैं वो मेवाड़ के शासकों को कहते हैं विदेशी, क्योंकि कर्नल जेम्स टॉड जो हैं वो राजपूतों को कहते हैं कि ये तो बाहर से आने वाली जातियाँ हैं और ये क्या हैं, विदेशी हैं। वहीं मुहणोत नैन्सी जो हैं वो कहते हैं कि मेवाड़ में दो शाखाएँ हुई, एक गुहिल वंश और दूसरी सिसोदिया वंश। और राजधानी देखिए मैंने सीक्वेंस में लिख दी है यहाँ पर कि सबसे पहले जो है नागदा को राजधानी बनाया गया, बप्पा रावल ने बनाई और जो कि गुहिल वंश से संबंधित हैं। उसके बाद अल्हट ने आहड़ को बनाई थी राजधानी, फिर चित्तौड़ को राजधानी जो है वह बनाई थी जैत्र सिंह ने, ठीक है। तो ये सभी जो है वो गुहिल वंश से संबंधित थे। तो सबसे ज्यादा जो है वह गुहिल वंश के शासकों का यहाँ पर शासन रहा था।
गुहिल वंश गुजरात के स्थान बल्लवी का शासक शिलादित्य और पुष्पावती का पुत्र गुहिल गुहारिदित्य था। तो शिलादित्य और पुष्पावती का जो बेटा था गुहिल, इसी के नाम पर गुहिल वंश जो है वह पड़ा था, जिसने पाँच सौ छियासठ ईस्वी में गुहिल वंश की स्थापना की थी। तो देखिए मैंने इसको गोले में रख दिया है पाँच सौ छियासठ ईस्वी को, तो आपको कुछ याद आया होगा कि पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में वासुदेव चौहान ने क्या किया था, चौहानों की नींव रखी थी, ठीक है। और उसी के आसपास पाँच सौ छियासठ ईस्वी में ही गुहिल वंश की स्थापना करते हैं गुहिल। लेकिन जो वास्तविक संस्थापक हैं वो बप्पा रावल कहे जाते हैं। चिरवा अभिलेख में हमें गुहिल वंश के बारे में जानकारी मिलती है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में पूछी जा सकती है कि गुहिलों के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है, चिरवा अभिलेख में मिलती है। दूसरा वंश जो है इसके बाद आया सिसोदिया वंश। तो सिसोदा गांव के निवासी होने के कारण इन्हें सिसोदिया वंश कहा गया था। तो देखिए ये गुहिल वंश जो है यही आगे चलकर जो है वो सिसोदिया वंश में परिवर्तित हुआ था, ठीक है। तो ये अलग नहीं है, इन्हीं गुहिल वंश के शासक जो हैं वो बाद में सिसोदा गांव के निवासी होने के कारण सिसोदिया कहलाए थे। तो इसके संस्थापक जो हैं वो हमीर सिसोदिया को माना जाता है। अब हम पढ़ेंगे गुहिल वंश के शासकों के बारे में एक एक करके। सबसे पहले हैं बप्पा रावल, जिन्होंने सात सौ चौंतीस ईस्वी में चित्तौड़ के मान मौर्य को हराया और चित्तौड़ पर अधिकार किया था। इसी वजह से इन्हें वास्तविक संस्थापक माना जाता है मेवाड़ का, ठीक है। और इनका जो वास्तविक नाम था, उपनाम नहीं, इनका वास्तविक नाम जो था वो था कालभोज, ठीक है। कालभोज जो है वो इनकी क्या थी, एक तरीके की उपाधि थी, तो इनका वास्तविक नाम कालभोज था। और बप्पा रावल जो थे इनके गुरु थे हारित ऋषि, जिनके यहाँ पर ये गाय चराया करते थे, ठीक है। वप्पा जो है वो हारित ऋषि के यहाँ पर गाय चराया करते थे और इन हारित ऋषि ने ही इनको आशीर्वाद दिया था कि ये जो है वो बड़े जो है शासक बनेंगे। तो इन्हीं के आशीर्वाद से बप्पा रावल ने सात सौ चौंतीस ईस्वी में चित्तौड़ के मान मौर्य को हराया और चित्तौड़ पर अधिकार किया था। तो सबसे पहले नागदा को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। तो याद रखिएगा कि अभी तक चित्तौड़ जो है वो राजधानी बनी हुई थी, नागदा को अपनी राजधानी बनाने वाले थे बप्पा रावल और नागदा में ही एक लिंगनाथ जी का मंदिर बनवाया था, जो कि इनके कुल देवता माने जाते हैं। मेवाड़ में बप्पा रावल के द्वारा सर्वप्रथम सोने के सिक्के एक सौ पंद्रह ग्रेनों के प्रचलित किए गए थे, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो लाइन जो है वो आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि वप्पा ने नागदा को अपनी राजधानी बनाया और नागदा में ही एक लिंगनाथ जी का मंदिर बनवाया था। बप्पा रावल के समय का एक अरबी ग्रंथ है फुतुहुल बलवान।
बप्पा रावल ने अरबों पर आक्रमण के लिए संयुक्त मोर्चा बनाया था। तो जब अरबों का आक्रमण होता है तो बप्पा रावल ने एक मोर्चा बनवा, बनाया था जिसमें प्रतिहार नरेश जो नागभट प्रथम थे इनको शामिल किया था, अजमेर नरेश अजयपाल को शामिल किया था, हाड़ौती के धवल को, मांड के देवराज भाटी को और सिंध के राजा दाहिर जो है इनको शामिल किया था ताकि अरबों को ये यहाँ से भगा सकें, इसीलिए इन्होंने संयुक्त मोर्चा बनाया था। तो ये जो नाम है ये भी आप याद रखिएगा कि यहाँ पर देखिए जो गुर्जर प्रतिहार नरेश हैं नागभट प्रथम, अजमेर नरेश अजयपाल हैं, हाड़ौती के धवल हैं, मांड के देवराज भाटी हैं और सिंध के राजा दाहिर हैं। चार्ल्स मार्टन क्या कहते हैं कि बप्पा के शौर्य के सामने अरब आक्रमण का ज्वार भाटा टकराकर चकनाचूर हो गया। यानी बप्पा रावल इतने अधिक शक्तिशाली थे, बहुत ही वीर शासक थे, इनके शौर्य के सामने तो जो अरब थे उनका जो ज्वार भाटा था, उनका गुस्सा जो था वह भी टकराकर चकनाचूर हो गया। कर्नल जेम्स टॉड ने कहा कि बप्पा कई वंशों के संस्थापक के रूप में पूजनीय हैं। बप्पा रावल के बाद आते हैं अलहट, जिन्हें आलू रावल भी कहते हैं और जिन्हें अल्लट भी कहते हैं। तो देखिए कि अलहट भी कहते हैं और कहीं-कहीं पर आपको अल्लट भी मिलेगा। इन्होंने अपनी राजधानी जो है वो आहड़ को बनाई। तो अभी बप्पा रावल ने राजधानी जो है वो नागदा को बनाई थी और वहीं पर अलहट ने अपनी राजधानी जो है वो आहड़ को बनाई थी, जो कि वर्तमान उदयपुर है। इन्होंने विवाह जो है वो हरिया देवी से किया था और सबसे पहले मेवाड़ में नौकरशाही का प्रचलन जो है वह किसने किया था? अलहट ने किया था और वराह मंदिर बनवाया था। तो ये लाइन जो है वो आपकी एग्जाम में पहले पूछी गई है कि मेवाड़ में सबसे पहले नौकरशाही का प्रचलन किसने किया था, तो वह अलहट ने किया था। अलहट के बाद रण सिंह, रण सिंह के दो बेटे होते हैं, शेम सिंह और राहब। तो शेम सिंह के जो है वो दो बेटे होते हैं, एक होता है सामंत सिंह और एक होता है कुमार सिंह, ठीक है। तो जो सामंत सिंह होता है इस पर कीर्तिपाल चौहान जो हैं वो हमला करते हैं और यहाँ मेवाड़ पर कब्जा कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन मेवाड़ के जो लोग हैं वो कीर्तिपाल चौहान को क्या कहते हैं, ये तो विदेशी विदेशी है और इसको यहाँ से भगा देते हैं। और यही कीर्तिपाल चौहान जिसने सामंत सिंह को हराया था, तो ये क्या करता है, 1181 में जालौर जाता है और वहां पर चौहान वंश की नींव रखता है। तो इस तरीके से चौहान जो है वो पूरे rajasthan में चारों तरफ ही फैले हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट जो है, जो दूसरे थे कुमार सिंह, शेम सिंह के जो दूसरे बेटे थे कुमार सिंह, इनको मेवाड़ के लोग जो है वो राजा बना देते हैं।
तो रण सिंह का जो दूसरा बेटा था राहप, ये सिसोदा गांव को बसाता है, ठीक है। और इसी सिसोदा गांव में सिसोदिया वंश की नींव जो है वो रखते हैं हमीर सिसोदिया, जिनके बारे में हम पढ़ेंगे जब गुहिल वंश जो है उनके राजा जो हैं रतन सिंह, जब उनकी मृत्यु हो जाती है उसके बाद शक्तिशाली शासक हमीर सिसोदिया जो कि सिसोदिया वंश की नींव रखते हैं। तो रण सिंह के बाद देखिए जो शासक हैं वो हैं जैत्र सिंह। इनका समय है 1213 ईस्वी से 1250 ईस्वी का। मध्यकालीन मेवाड़ के इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है जैत्र सिंह के समय को, ठीक है। तो ये कहते हैं डॉक्टर दशरथ शर्मा की जो पुस्तक है rajasthangk थ्रू द एज, इसमें कहा गया है कि जैत्र सिंह का जो शासनकाल है वह मध्यकालीन मेवाड़ के इतिहास का स्वर्णकाल रहा। दिल्ली सल्तनत की ये समकालीन हैं। जैत्र सिंह ने अपनी राजधानी जो है वो नागदा को बनाया था। तो देखिए पहले राजधानी जो है वो बप्पा रावल नागदा को बनाते हैं, उसके बाद अलहट जो है वो राजधानी जो है वो किसको बनाते हैं, आहड़ को बनाते हैं। वापस जो है वो जैत्र सिंह अपनी राजधानी नागदा को बनाते हैं मेवाड़ की। गौरी शंकर हीराचंद ओझा जो हैं इन्होंने क्या कहा, जैत्र सिंह को रणरसिक कहा, यानी सबसे प्रतापी शासक। तो अब देखिए एक युद्ध होता है नागदा से ही 12 किलोमीटर दूर, जिसे भूताला का युद्ध कहा जाता है। यह 1227 ईस्वी में होता है और इस समय जो समकालीन शासक हैं दिल्ली के वो हैं दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश के इल्तुतमिश। तो इनका मेवाड़ के जैत्र सिंह के साथ जो है वो युद्ध होता है, जिसमें जैत्र सिंह विजयी होते हैं और इल्तुतमिश पराजित होता है। अब हमें इस युद्ध के बारे में जानकारी जो है वो कहाँ से मिलती है, हमीर मद मर्दन से मिलती है, ठीक है। याद रखना है जय सिंह सूरी की जो पुस्तक है हमीर मद मर्दन, तो इसमें हमें जानकारी मिलती है भूताला की युद्ध की। तो देखिए ये हमीर सिसोदिया या हमीर चौहान के बारे में नहीं है, बल्कि हमीर मद मर्दन जो है वो किसके बारे में है, इल्तुतमिश के बारे में ही है कि किस तरीके से जैत्र सिंह ने इल्तुतमिश का जो घमंड था वो समाप्त किया था, ठीक है। तो मैंने जो है हर शब्द को जो है वो यहाँ डिफाइन किया है। हमीर का अर्थ है अमीर, इल्तुतमिश और मद का अर्थ है उसका जो घमंड था गुरूर, और मर्दन का अर्थ है नष्ट करना। तो जय सिंह सूरी ने हमीर मद मर्दन में भूताला के युद्ध के बारे में जानकारी दी है। देखिए यहाँ पर जो है वो मैं इस बार मैंने क्या किया है, लास्ट जो बच्चे थे उनके लिए मैंने नोट्स थे वो बहुत ही शॉर्टकट में बनाए थे और वीडियो बनाया था। लेकिन क्या होता है कि जब बच्चे वीडियो देख लेते हैं, नोट्स भी उनके पास पहुंच जाते हैं और लास्ट टाइम में जब उनको रिवीजन करनी होती है तो प्रॉब्लम उनके सामने ये आ रही थी कि नोट्स में तो बहुत ही शॉर्टकट में लिखा हुआ है और हमें ये चीज़ जाननी है तो हमें दोबारा से वीडियो देखना होगा जिसमें हमारा टाइम चला जाएगा। तो इसी वजह से मैंने हर चीज जो है यहाँ पर लिख दी है ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी परेशानी ना हो और बाद में मुझे पता है टाइम नहीं रहता है रिवीजन के टाइम पर, तो आप लोग वीडियो जो है वो नहीं देख पाते हैं, केवल नोट्स ही पढ़ते हैं। तो यहाँ नोट्स के द्वारा आप लोगों को वीडियो की कोई कमी महसूस नहीं होगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर हर चीज लिख दी है। भूताला के युद्ध के बाद जो है इल्तुतमिश ने जैत्र सिंह की राजधानी नागदा को नष्ट कर दिया था। इसके बाद जैत्र सिंह ने अपनी नई राजधानी चित्तौड़ को बनाया था। ठीक है, तो जैत्र सिंह ने नागदा को अपनी राजधानी बनाया, जिसे इल्तुतमिश ने गुस्से में आकर क्या किया था, उसे समाप्त कर दिया था और उसके बाद इन्होंने चित्तौड़ को अपनी राजधानी बनाया। तो देखिए समय समय पर मेवाड़ की राजधानी जो बदलती रही। ठीक है, पहले नागदा थी बप्पा रावल के समय में, फिर अलहट के समय में जो है आहड़ राजधानी हुई, उसके बाद जैत्र सिंह ने भी नागदा को बनाया और अंत में चित्तौड़ को बनाया था। फरिश्ता इतिहासकार कहते हैं कि जैत्र सिंह ने 1248 में दिल्ली के सुल्तान जो हैं, दिल्ली के जो सुल्तान हैं नासिरुद्दीन महमूद को पराजित किया था। ठीक है, ये भी लाइन आपको याद रखनी है क्योंकि दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध जो है वो हम पढ़ रहे हैं। तो जैत्र सिंह ने 1248 में दिल्ली के सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद को पराजित किया था। 1242 से 43 में जैत्र सिंह की गुजरात के शासक त्रिभुवनपाल के साथ युद्ध होता है। इस युद्ध में वीर धवल के मंत्रियों वास्तुपाल और तेजपाल, इन्होंने संधि करवाने की कोशिश की, लेकिन जैत्र सिंह ने इनकार कर दिया था। तो ऐसा जो है वह हमें चीरवा का शिलालेख में मिलता है कि जो जैत्र सिंह है इन्होंने गुजरात के शासक त्रिभुवनपाल से जो है वो युद्ध किया था और इस युद्ध में वीर धवल के मंत्री वास्तुपाल और तेजपाल, इन दोनों का नाम याद रखिएगा, इन्होंने संधि करवाने की कोशिश की लेकिन जैत्र सिंह ने इनकार कर दिया। यह हमें मिलता है चीरवा के शिलालेख में। जैत्र सिंह के बाद हैं रावल तेज सिंह। तो ये शासक जो थे वो अपने नाम के आगे पहले क्या लगाते थे? रावल लगाते थे। लेकिन जब हम सिसोदिया वंश पढ़ेंगे तब वह अपने नाम के आगे शासक क्या लगाएँगे? राणा लगाएँगे। रावल तेज सिंह, इनका समय है 1250 से 1273 ईस्वी। इन्होंने उपा, उपाधि जो है वो ली थी उमापतिवार लब्ध की, परम भट्टारक की, महाराजा धीराज परमेश्वर की। ठीक है, तो उमापतिवार लब्ध जो है वीसल देव को पराजित करके इन्होंने धारण की थी। तेज सिंह के समय का मेवाड़ का सबसे प्रथम चित्रित ग्रंथ है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, जो कि 1260 का है, जिसके लेखक हैं कमलचंद। ठीक है, याद रखिएगा कि मेवाड़ का सबसे प्रथम चित्रित ग्रंथ है श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, जिसके लेखक हैं कमलचंद। तो ये तो आपको याद ही रखने पड़ेंगे फैक्ट।
तेज सिंह ने अपनी रानी जेतलदे के नाम पर चित्तौड़ में श्याम पार्श्वनाथ का मंदिर का निर्माण भी करवाया था। बारह से चौवन में दिल्ली के नासरुद्दीन महमूद के काल में ग्यासुद्दीन बलबन ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था, जो कि असफल रहा था। तो तेज सिंह के समय दिल्ली के जो समकालीन शासक हैं वह है नासरुद्दीन महमूद। तो इनके काल में ग्यासुद्दीन बलबन ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था, जो कि विफल रहा था। तो यहाँ पर आप लोग इन दोनों के ही नाम याद रखिएगा कि तेज सिंह के समय में जो सुल्तान शासक थे दिल्ली के, वो नासरुद्दीन महमूद थे और ग्यासुद्दीन बलबन थे। तो यहाँ पर विशेष तौर पे आपको याद रखना है कि दिल्ली सल्तनत जब चल रहा था तो उस समय कौन सा शासक जो है वो वहाँ पर राज कर रहा था। नेक्स्ट है रावल समर सिंह 1273 से 1302 ईस्वी। इनके जो समकालीन शासक हैं खिलजी वंश हैं, ठीक है, खिलजी वंश में अलाउद्दीन खिलजी। तो गुलाम वंश की समाप्ति हो गई थी और उसके बाद आया खिलजी वंश। रावल समर सिंह के पुत्र थे रतन सिंह और कुंभकर्ण। विद्वान जो हैं इनके थे रत्न प्रभसूरी, पार्श्वनाथ, भावशंकर, वेद शर्मा, शुभचंद्र, पदम सिंह, केल सिंह, केलड़ और करम सिंह। जिसमें जो पार्श्वनाथ थे वो एक जैन विद्वान थे, शुभचंद्र हिंदू विद्वान थे और कर्म सिंह शिल्पी थे, ठीक है। तो याद रखिएगा। देखिए बहुत सारे फैक्ट हैं जो कि आप लोग कंफ्यूज होंगे कि इतने सारे फैक्ट जो है हम कैसे याद करेंगे, लेकिन आप लोग वीडियो को जो है एक बार देखने के बाद छोड़ना नहीं है। वीडियो आप अभी देखिए क्योंकि अभी आप लोगों के पास टाइम है और इनको बार-बार देखिए ताकि ये चीजें जो हैं वो अपनी सी लगने लगें और जैसे ही ये अपनी सी लगने लगेंगी तो आपको ये चीजें जो हैं वो बिल्कुल फिट बैठ जाएँगी आपके माइंड में कि कौन सा विद्वान किसके समय था। लेकिन आपको इसमें मेहनत करनी पड़ेगी, आपको सभी के नाम जो हैं, जो भी फैक्ट हैं, सन हैं, याद रखने होंगे। जिन प्रभु सूरी का जो ग्रंथ है तीर्थकल्प, उसके अनुसार हमें पता लगता है कि जब अलाउद्दीन खिलजी की सेना गुजरात जा रही थी तो मेवाड़ में समर सिंह जो थे इन्होंने इनसे टैक्स वसूला था, इस वजह से ही समर सिंह पर आक्रमण करते हैं बाद में अलाउद्दीन खिलजी। तो एक बार मैप से हम लोग जान लेते हैं। देखिए यहाँ दिल्ली जो था, यहाँ से जो है, यहाँ पर जो है दिल्ली के सुल्तान रहा करते थे। तो वह जब यहाँ से गुजरात जाएँगे तो रास्ते में क्या पड़ेगा, मेवाड़ पड़ेगा। अब मेवाड़ में इस वक्त शासन जो है वो कर रहे थे समर सिंह, ठीक है। तो अब गुजरात जा रहे थे तो रास्ते में से होकर गुजरेंगे तो यहाँ टैक्स जो है वो देना पड़ेगा, लेकिन ये टैक्स नहीं देना चाहते थे तो यहाँ से जाते हैं और टैक्स दे भी देते हैं, तभी इनको आगे जाने दिया जाता है। तो इसी वजह से समर सिंह पर आक्रमण जो है वो 1299 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी करता है।
अब जब गुजरात से ये सोमनाथ मंदिर को लूट लेते हैं, मूर्ति लूट लेते हैं, धन लूट लेते हैं, यहाँ से वो वापस जा रहे होते हैं। लेकिन अब की बार ये मेवाड़ से ना होकर कहाँ से जाते हैं? जालौर से जाते हैं। तो जालौर में यहाँ पर बैठे हुए थे शासक कौन? कानड़ देव, ठीक है, कानड़ देव बैठे हुए थे। तो यहाँ से वो पूरा लूट का सामान लूट लेते हैं। तो इस वजह से ही अलाउद्दीन खिलजी जो है आक्रमण अब किस पर करेंगे? कानड़ देव पर करेंगे। तो मेवाड़ पर आक्रमण का कारण, कारण जो था वो था समर सिंह का टैक्स लेना, और जालौर पर आक्रमण करने का कारण था लूट का सामान जो है वह है लूट लेना। तो देखिए नोट में, गुजरात से जब सेना वापस आ रही थी तब जालौर में कानड़ देव द्वारा लूट का धन लूट लिया जाता है। अलाउद्दीन खिलजी ने समर सिंह जो कि मेवाड़ पर थे उन पर आक्रमण किया। 1299 में युद्ध होता है, किंतु खिलजी हारकर वापस दिल्ली चला जाता है। समर सिंह के पुत्र रतन सिंह के साथ जो है वो 26 अगस्त 1303 ईस्वी को खिलजी का युद्ध होता है, ठीक है। और देखिए 1299 में समर सिंह के साथ युद्ध होता है तो यहाँ पर तो हार जाता है, लेकिन रतन सिंह के साथ जो युद्ध होता है 26 अगस्त 1303 को, तो यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी की विजय होती है। तो नेक्स्ट शासक जो है वो है रावल रतन सिंह, जो कि अंतिम शासक रहेंगे रावल शाखा के। तो इसे पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो इसे आप बार-बार रिवाइज करिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है वो जैसे स्टोरी होती है इसी तरीके से यहाँ स्टोरी है, तो इसे तो आप याद रखिए और फैक्ट जो है वो इनको बार-बार रटिए, ठीक है। हर फैक्ट जो है वो इतना रटिए कि एग्जाम में जब आ जाए आपके सामने तो फटाफट से आपको लगाना है कि हाँ हमने तो पढ़ा है, इसका आंसर केवल यही है चार ऑप्शन में से, जिससे नेगेटिव मार्किंग जो है होगी तो वहां पर आप गलती नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.